दोस्तों, अभी एक additional director general of police को गिरफ्तार कर लिया गया है, क्योंकि उनके द्वारा एक सब इंस्पेक्टर की रिक्रूटमेंट भर्ती में स्कैम किया गया, ऐसा उनके ऊपर आरोप लगाया जा रहा है। ये जो पर्सनैलिटी है, इनकी पिक्चर आप लोगों के सामने है और मैं आप लोग को ग्रेविटी बताना चाहता हूँ कि additional director general of police की जो पोस्ट होती है उसकी ग्रेविटी क्या है, यानी कि उसकी ताकत क्या है। आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, अगर आप लोग नीचे से चलेंगे तो एक इंसान जो है वो कांस्टेबल बनता है, head constable, assistant police sub inspector, और जो पोस्ट थी जिसकी ये भर्ती करा रहे थे वो थी यहाँ पर पुलिस सब इंस्पेक्टर। यहाँ पर पुलिस सब इंस्पेक्टर की भर्ती जो थी वो पूरी प्रक्रिया चल रही थी यहाँ पर additional director general of police के अंडर में। तो इसमें यहाँ पर स्कैम किया गया और इसका आरोप जो है वो यहाँ पर इनके ऊपर लगा हुआ है। तो अभी जो है कार्रवाई चल रही है, हालाँकि आरोप जो है वो साबित नहीं हुए हैं, अभी इन्वेस्टिगेशन की जा रही है। पर लेकिन सोच के चलो, एक बड़ी ही एक अजीब सी सिचुएशन हो जाती है जिस हेड ऑफिस में आप बैठे हैं, जहाँ पर हर एक इंसान आप लोगों को सैल्यूट कर रहा है, अब उसी हेड ऑफिस के अंदर आप लोगों को एक क्रिमिनल के तौर पर रखा गया है और वहाँ पर आप लोगों की इन्वेस्टिगेशन हो रही है। समझ के देखो कि कितनी बड़ी ये इंसल्ट की बात है, एक पर्टिकुलर इंडिविजुअल की भी और इसी के साथ में इस पर्टिकुलर पोस्ट की भी। तो एक तरीके से दोनों के लिए एक बहुत ही एक, एक ग्रेविटी, एक इतनी ग्रेव कंडीशन हो गई ऐसा आप लोग बोल सकते हैं, जो कि कहीं ना कहीं एक जो जब तक अब तक मेहनत कर कर जो इंसान वहाँ तक पहुँचा है वो सारी धूलमित हो जाती है अगर इनके ऊपर जो आरोप लगाए गए हैं वो साबित हो जाते हैं। तो पुलिस सब इंस्पेक्टर के बाद में इंसान बनता है असिस्टेंट police inspector, फिर police inspector बनता है। इसके बाद में यहाँ पर डिप्टी सुपरिंटेंडेंट ऑफ पुलिस, इसके बाद में एडिशनल सुपरिंटेंडेंट ऑफ पुलिस, इसके बाद में सुपरिंटेंडेंट ऑफ पुलिस एसपी बोलते हैं जिसको, deputy inspector general of police, inspector general of police, तब जाकर additional director general of police की पोस्ट पर इंसान जो है वो पहुँचता है। इनके ऊपर बस एक पोस्ट बच जाती है यहाँ पर जिसको बोलते हैं डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस। हालाँकि अगर देखा जाए तो यहाँ पर दोनों की जो यहाँ पर ताकत है वो लगभग आप लोगों को इक्वल देखने को मिलेगी, क्योंकि यहाँ पर इन्हीं को असिस्ट करते हैं यहाँ पर ये। तो इनके अंडर में ये पूरी भर्ती चल रही थी जिसके अंदर स्कैम पाया गया है। अभी मैं आप लोगों को बताता हूँ कि आखिर ये सामने निकल कर कैसे आया। उन्हें कहते हैं कि चोर की दाढ़ी में तिनका, कि कहीं ना कहीं कोई ना कोई हरकत दिखी जाती है जब इंसान जो है वो चोरी करता है। सबसे पहले तो बात मुझे ये लगा कि यहाँ पर आप लोग देखते हैं नॉर्मली अगर कोई पोस्ट निकलती है उसमें 400-500 अगर वैकेंसी होती है तो उसमें लाखों फॉर्म भरे जाते हैं। सबसे बड़ी बात तो मुझे ये लगी कि यहाँ पर जब ये वैकेंसी निकली कर्नाटक के अंदर तो 545 पोस्ट पे ओनली चौवन हजार दो सौ सतासी जो है कैंडिडेट जो है एग्जाम देने गए। तो ये वास्तव में मुझे सरप्राइज किया। अगर आप लोग उत्तर प्रदेश के अंदर, हरियाणा के अंदर, राजस्थान के अंदर इन पर्टिकुलर राज्य में जाएँगे फिर मध्य प्रदेश के अंदर तो आप लोगों को लाखों फॉर्म मिल जाएँगे किसी पर्टिकुलर अगर फॉर्म जो इस तरीके से भरा जाता है। अभी यहाँ पर इन्वेस्टिगेशन चलाई जा रही है, वो सब बातें पर लेकिन अभी आप लोग ये समझिए कि आखिर मुद्दा निकलकर सामने कैसे आया। एक पर्टिकुलर बंदा है जिसका नाम है वीरेश। तो यहाँ पर ये जो बंदा है, ये टोटल क्वेश्चन अटेम्प्ट करके आता है सौ में से इक्कीस। अगर सौ में से इक्कीस क्वेश्चन अटेम्प्ट करके आता है और यहाँ पर टोटल डेढ़ सौ नंबर के क्वेश्चन है तो इसके लगभग अगर सारे के सारे क्वेश्चन भी ये सही कर दे, लगभग साढ़े इकतीस के करीब मार्क्स बनते हैं, यानी कि तीस इकतीस मार्क्स इसके बैठेंगे मुश्किल से। पर लेकिन इस बंदे के जो मार्क्स आते हैं वो आते हैं एक सौ इक्कीस। इसकी ओएमआर सीट जो है वो सोशल मीडिया पर वायरल होने लग जाती है कि आखिर ऐसा कैसे हो रहा है। और यहाँ पर जिस पर्टिकुलर रीजन से ये आता है वहाँ पर उस रीजन में इसकी टोटल मिलाकर 67 जो बच्चों का सिलेक्शन होता है इसके रीजन में से, जो कर्नाटका का पर्टिकुलर रीजन है जिसका नाम है यहाँ पर कल्याण, तो यहाँ से इसकी रैंक सेवंथ निकली, यानी कि 21 अटेम्प्ट करने वाला बंदा। आप लोगों ने देखा होगा नॉर्मली एग्जाम देकर आते हैं स्टेट के अंदर में आप लोग, तो एक कार्बन कॉपी भी आप लोगों को मिलती है जो आप लोग वहाँ पर फिल कर कर आते हैं। तो उसमें इनके 21 नम 21 क्वेश्चन यहाँ पर फिल कर रखे थे और बंदे के 121 मार्क्स आ गए। तो इससे अंदाजा आप लोग लगा सकते हैं कि <laughs> मतलब आप लोग देखिए खुद यहाँ पर डेढ़ सौ में से 121, तो ये इस तरीके की सिचुएशन यहाँ पर देखने को मिली। जब ये मार्क्स इस तरीके से सर्कुलेट यहाँ पर होने लगे तो फिर जाकर इसको बैकग्राउंड में चेक किया गया कि भाई चल कैसे रहा है, ऐसे हो कैसे रहा है ये। तो सारी चीजों को जब चेक किया गया तो पता चलता है कि इस पर्टिकुलर भर्ती के अंदर एक स्कैम चल रहा था काफी बड़ा, और एक पर्टिकुलर पोस्ट के लिए आप लोग समझ सकते हैं यहाँ पर 30 से लेकर 40 लाख रुपए दिए जा रहे थे। किसके लिए? पुलिस सब इंस्पेक्टर की पोस्ट के लिए। तो ये यहाँ पर इसका रेट लगाया जा रहा था। तो इससे अंदाजा लगाइए एक ऐसा बच्चा है जो कि पढ़ रहा है पूरी मेहनत कर कर, और एक ऐसा बच्चा है जिसके घर में अच्छा खासा पैसा है, 30-40 लाख रुपए देकर वो एसआई बन गया। तो यहाँ पर जब वो उस पर्टिकुलर पोस्ट पर जाकर बैठेगा तो कितना ज्यादा जस्टिस कर पाएगा उस पोस्ट के साथ में, ये भी आप लोग यहाँ पर अंदाजा लगा सकते हैं। आखिर हो क्या रहा था, ये जो ओएमआर सीट थी ये यहाँ पर जा रही थी उस हेडक्वार्टर के अंदर में, जो कि सीआईडी का ऑफिस भी है वहां पर। तो वहीं पर ही ये सारी जो है बेसिकली सारी जो ओएमआर सीट है वहां पर जा रही थी, और वहां पर जाकर उन ओएमआर सीट के अंदर में फेरबदल किया जा रहा था, जिसके चलते यहाँ पर जो भी बंदा जो है 30-40 लाख रुपए जो रेट दे रखा था यहाँ पर वो पहुंचता है, तो यहाँ पर ये सारा पैसा जो है फिर आपस में डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है। आप लोगों ने सुना होगा कि वही बात होती है, कद्दू कटेगा समय बढ़ेगा। तो बहुत सारे लोग इसमें संलिप्त पाए जाते हैं। तो लगभग 60 लोगों को यहाँ पर अरेस्ट कर लिया गया है ऑलरेडी। तो ये काफी बड़ा स्कैम निकल कर आया। कुछ दिनों पहले आप लोगों ने यहाँ पर यूपीएसआई के बारे में सुना था, ऐसी न्यूज यहाँ पर देखने को मिली थी। और अलग-अलग स्टेट में जो स्टेट की रिक्रूटमेंट अथॉरिटी होती है वो सारी चीजें यहाँ पर जब इस तरीके से लेकर चलती है तो कहीं ना कहीं एक क्वेश्चन मार्क लगा देता है रिक्रूटमेंट प्रोसीजर के ऊपर, और कहीं ना कहीं वो बच्चे जो कि कई जो सालों से मेहनत कर रहे हैं उनकी कैपेबिलिटी के ऊपर भी एक क्वेश्चन मार्क लग जाता है कि वो सोचने लगते हैं कि क्या यार हम लोग कोई कहीं गलती कर रहे हैं क्या, हमारा सिलेक्शन ही नहीं हो रहा है, आखिर हम लोग कहाँ कमी कर रहे हैं। तो कमी कई बार बच्चों के अंदर नहीं होती है, कमी कई बार सिस्टम के अंदर आप लोगों को देखने को मिलती है।
हालाँकि अभी जो है, अभी इनको गिल्टी जो है वो उनका एक एक तरीके से नहीं, अभी जो सबूत मिले हैं वो इनके खिलाफ मिले हैं, पर लेकिन अभी आप लोग बोल सकते हैं कि एक प्रोसीजर में है, पर लेकिन जितने सबूत इनके खिलाफ मिले हैं वो यहाँ पर कहीं ना कहीं एक तरीके से इशारा कर रहे हैं कि काफी लार्ज स्केल पर यहाँ पर ये स्कैम किया गया। बाकी कोर्ट में मैटर जाएगा तो सारी बातें सामने निकल कर आएगी। तो जो भी कानून है देश के अंदर में उसके हिसाब से तकड़ी से तकड़ी सजा मिलनी चाहिए अगर कोई गिल्टी पाया जाता है, क्योंकि ये पर्टिकुलर जो स्कैम होता है ना, बहुत सारे बच्चों के करियर के साथ में खिलवाड़ है। आप लोग यहाँ पर बोल सकते हैं कि जो चौवन हजार बच्चे यहाँ पर कुछ ऐसे भी होंगे जिनके घरों में एक अकेला बच्चा ऐसा होगा जो कि पढ़ाई कर रहा होगा, जैसे तैसे माँ बाप उसको पढ़ा रहे होंगे, एक गरीब तबके का बच्चा भी होगा। तो यहाँ पर बहुत बुरी कंडीशन देखने को मिलती है। तो यही एक पूरी न्यूज़ थी, बाकी आप लोग जानते हैं। तो यार आप लोग तो अपनी तरफ से मेहनत करते रहिए, बाकी ऊपर वाला देख रहा है, जो होता है अच्छे के लिए होता है। आप लोग देखते हैं यहाँ पर। अब आगे से चीज़ें जो हैं थोड़ी सी और सतर्क होंगी जब ऐसी पोस्ट पर बैठे हुए इंसान जो है पकड़े जाते हैं, तो कहीं ना कहीं कुछ लोग जो हैं और फिर इस तरीके से चीज़ों को सीरियस लेना स्टार्ट कर देते हैं कि ऐसा कुछ नहीं करना है। ठीक है, तो आप लोग पढ़ते रहिए। All the best to all of you.